चलिए, तो दीज आर द क्वेश्चन जो हमें ऑर्गेनिक रिएक्शंस मतलब ऑर्गेनिक कन्वर्जन रिएक्शन हमें करने हैं। तो स्टार्टिंग विद या तो आप बेंजीन से स्टार्ट करेंगे या फिर आप टॉलुइन से स्टार्ट करेंगे एंड हमें ये सारे के सारे कंपाउंड बनाने हैं। तो टोटल अभी हमारे पास सात कंपाउंड है जो हमें बनाने हैं। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट राउंड में और पाँच छः और कन्वर्जन्स करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं कि फर्स्ट वन, देखो जब भी आप कन्वर्जन करते हो, जैसे आप बेंजीन या टॉलुइन से आप शुरू कर सकते थे, तो आपको बनाना है वन फिनाइल वन ब्रोमो ब्यूटेन, मतलब आपको चार कार्बन की चेन लगानी पड़ेगी। तो टॉलुइन से शुरुआत करके तो मुझे लग रहा है कुछ फ़ायदा है, टॉलुइन से शुरुआत करके तो कोई खास फ़ायदा यहाँ पे लगेगा नहीं, क्योंकि हमें एग्जैक्टली चार कार्बन की चेन चाहिए, तो चार कार्बन लगाना है, उसमें वन पे ब्रोमो लगाना है। अब देखिए जब आपको, तो सबसे पहली चीज़ तो है कि फर्स्ट क्वेश्चन को हम डिटेल में सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि इसको बेंजीन से ही कन्वर्ट करना सबसे बेस्ट रहेगा। तो बेंजीन लिया और वन फिनाइल, ठीक है, कितना था, वन ब्रोमोब्यूटेन है, ओके। तो चार कार्बन की मेन चेन बेंजीन के बाहर में लगाई हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप कंपाउंड का स्ट्रक्चर बना लो। ये आपका बेंजीन आ गया, ठीक है, वन ब्रोमोब्यूटेन। तो चलिए चार कार्बन की चेन लगा लेते हैं। ये आपका चार कार्बन की चेन आ गई एंड वन पे ब्रोमो लगा हुआ है, ठीक है। This is the final product. तो अब इसके लिए मुझे क्या करना है, मुझे चार कार्बन की चेन लगानी है। जो ब्रोमो है, ब्रोमो को मैं कैसे कैसे अचीव कर सकता हूँ। ब्रोमो को देखिए, ये बेंजाइलिक पोजीशन है, तो यहाँ पर मैं बेंजाइलिक ब्रोमिनेशन करके, मतलब एनबीएस का इस्तेमाल करके भी यहाँ पर ब्रोमो लगा सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मुझे बस ये चार कार्बन की चेन मिल जाए, ब्रोमो लगाना इज नॉट डिफिकल्ट. अब ये चार कार्बन की चेन अगर बेंजीन पे लगानी है तो कुछ बच्चों के दिमाग में आएगा सर फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन करते हैं, ठीक है। तो चलिए वो पॉसिबिलिटी को देख लेते हैं। अगर मान लीजिए वन टू थ्री फोर ये, ठीक है, तो इसको मैं A L C L three के साथ लेता हूँ, फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। तो क्या अल्काइलेशन कर सकते हैं यहाँ पे? डेफिनेटली नॉट. क्यों? क्योंकि अल्काइलेशन में क्या होगा, सी एल बाहर जाएगा, यहाँ पे कार्बोकैटायन बनेगा, तो ये कार्बोकैटायन इस पॉइंट पे नहीं रहेगा क्योंकि that will be one degree, ठीक है ना। ये जनाब ये कार्बोकैटायन देंगे और ये भाई साहब आगे रीअरेंज होके यहाँ पे शिफ्ट कर जाएगा। तो आपके पास जो ग्रुप अटैक करेगा वो ये ग्रुप होगा जो बेंजीन पे अटैक करेगा, तो उस पर आपको चार कार्बन की स्ट्रेट चेन नहीं मिलने वाली। तो क्योंकि फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन में रीअरेंजमेंट हो जाते हैं इस तरह के, इसलिए अल्काइलेशन नहीं करवाएंगे, रादर हम क्या करवाएंगे, असाइलेशन, ठीक है। तो फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन कर लेते हैं, सिंपल।
C O C L in the presence of A L C L three. तो यहाँ पे आपको ये आपकी चार कार्बन की चेन मिल गई, कार्बोनिल ग्रुप आपको लग गया यहाँ पे। अब कार्बोनिल को आगे रिड्यूस कर दीजिए, जिंक अमलगम एच सी एल के साथ क्लीमेंसन रिडक्शन करवा के कार्बोनिल ग्रुप को आपने रिड्यूस कर दिया, तो चार कार्बन की स्ट्रेट चेन आ गई और इसको एन बी एस के साथ ट्रीट करके आपने बेंजाइलिक ब्रोमिनेशन करवा दी। ठीक है, तो फर्स्ट वॉज वेरी सिंपल। ठीक है, तो आई थिंक फर्स्ट क्वेश्चन सबका आराम से सॉल्व हो गया होगा। यहाँ पे पहले क्वेश्चन को सबको खुद अपने आप ट्राई करने हैं। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या दिया था, second question is one phenyl one methoxy butane. तो अगर हमने ऑलरेडी वन ब्रोमो तक अचीव कर लिया है तो वन ब्रोमो को फर्दर आगे मैं कन्वर्ट कर सकता हूं। ठीक है, किससे, C H three O negative ले लो, ओके, या C H three O H भी ले सकते हो, क्योंकि एस एन वन भी यहाँ पे करवाया जा सकता है, क्योंकि बेंजाइलिक पोजीशन है। ठीक है, ये टू डिग्री है तो यहाँ पे कार्बोकैटायन अच्छा बनेगा। तो एस एन वन मैकेनिज्म से तो वन एंड टू दोनों यहाँ पे मेरे कवर हो रहे हैं, यहाँ पे ओ सी एच थ्री लग जाएगा, तो वन मिथॉक्सी वाला भी बन गया आपका। ठीक है, सेकंड पार्ट भी सॉल्व हो गया। अब उसके बाद नेक्स्ट देखिए जल्दी से, थर्ड वन, थर्ड में three phenyl propane one ol. अब मेरे पास सिर्फ तीन कार्बन की चेन है, ठीक है, और वन पे ओल है और थ्री पे फिनाइल है। चलिए तो इसको अलग से करना पड़ेगा हमें। नेक्स्ट देखते हैं थर्ड वन इज, तो टॉलुइन से शुरुआत करके कोई फ़ायदा नहीं लगेगा, हमें बेंजीन से ही शुरू करना पड़ेगा। Three phenyl propane one ol, तो मतलब इसके बाद तीन कार्बन की चेन है और तीन कार्बन की चेन है बेटा, वन के ऊपर आपका ओ एच ग्रुप लगा हुआ है। ठीक है, तो ये देख लीजिए वन टू थ्री, अगर आप नंबरिंग करेंगे, क्योंकि ओ एच आपका फंक्शनल ग्रुप है तो नंबरिंग इस कोने से स्टार्ट होगी वन टू थ्री। ठीक है, ये आपकी नंबरिंग आ गई और थ्री पोजीशन पे आपका फिनाइल ग्रुप लगा हुआ है। चलें तो यहाँ तक हो गया। अब बात ये आती है कि ये तीन कार्बन की चेन लगाना मेरा पहला टारगेट है, तीन कार्बन की चेन, उस पर ओ एच, ओ एच कुछ नहीं है, यहाँ पर अगर मैं डबल बॉन्ड इंट्रोड्यूस कर दूंगा, ठीक है, मतलब अगर यहाँ पे डबल बॉन्ड हो तो डबल बॉन्ड पे Markovnikov of anti Markovnikov of addition करवा के ओ एच को इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले तीन कार्बन की चेन को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, आ, मुझे डबल बॉन्ड चाहिए, तो मतलब इससे जस्ट पहले मुझे जो ग्रुप चाहिए होगा, बैकवर्ड चलते हैं, ये चाहिए होगा मुझे, राइट। फिर इस डबल बॉन्ड के अक्रॉस मैं वाटर ऐड करूंगा तो मुझे ये मिल जाएगा, तो मतलब यहाँ पर हो जाएगा मेरा हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन, राइट। अब ये कैसे बनाया जाए, अब ये आसानी से बन जाएगा, C H two double bond C H C H two C L in the presence of A L C L three. तो ये वाला जो पार्ट है अल्काइल वाला पार्ट, ये बेंजीन पे लग जाएगा। तो यहाँ पर आपको फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन करवानी है, ठीक है। तो you will get this.
यहाँ पर ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, you will directly get this. तो ये आपने फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन करवाई, ये आपका अलाइलिक ग्रुप लगा, उसके ऊपर हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन से आपने anti Markovnikov addition of water करवाया एंड that's it. बिल्कुल सिंपल सरल तरीके से हो गया। ठीक है, देखो नोट्स आपको बच्चों मेरे सारे के सारे जो नोट्स हैं वो मेरी कम्युनिटी के ऊपर मिल जाएँगे, तो ये वाले नोट्स भी आपको एक्स्ट्रा कम्युनिटी के ऊपर भी मैं साथ में अपलोड कर दूँगा, तो मेरी कम्युनिटी पे आपको पता है ना, अनअकैडमी ऐप के ऊपर। चलिए थर्ड वाला भी हो गया हमारा। नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ वन, इथॉक्सी बेंजीन। अच्छा, बेंजीन के ऊपर डायरेक्टली ओ ई टी ग्रुप लगाना है, तो फोर्थ इथॉक्सी बेंजीन के लिए क्या कर सकते हैं हम, एनी आइडियाज? अच्छा, और एक और चीज़, इस वाले कन्वर्जन को किसी और तरीके से भी करवाया जा सकता है क्या? ठीक है, any other method of doing this? देखो अब यहाँ पे मैं टॉलुइन लेके भी ये कन्वर्जन अचीव कर सकता हूँ। टॉलुइन से कैसे हो सकता है ये कन्वर्जन? देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड की जगह एक और चीज़ भी पॉसिबल है, अगर इसका इंटरमीडिएट मुझे बनाना है, क्योंकि तीन कार्बन की चेन और ओ एच लगा है। बेटा अगर इपॉक्साइड होता है यहाँ पे ये, ठीक है, इस इपॉक्साइड को अगर हम इसकी ओपनिंग करवाएँ तो ये आपको ये वाला अल्कोहल दे देगा। ठीक है, तो अच्छा सॉरी, हाँ ये हाँ बेंजीन के ऊपर नहीं चाहिए, मतलब मुझे बेंजीन का रिएक्शन करवाना है, मतलब बेंजीन के आगे अगर मैं यहाँ पे सी एच टू नहीं, C H three M G B R ले लूँ और इसको इपॉक्साइड के ऊपर अटैक करवाऊँ, है ना, सी एच थ्री नेगेटिव, ये यहाँ अटैक करेगा इस तरह से, तो that will give you, एक सेकेंड, तो मैं सोचूं कि मैं उल्टा लिख रहा हूँ, हाँ C H two M G B R, ठीक है, तो ये सी एच टू नेगेटिव यहाँ अटैक करेगा, ये बॉन्ड शिफ्ट करेगा, तो C H two, C H two, C H two O negative, तो ये पूरा प्रोडक्ट मुझे इस तरह के ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से भी मिल सकता है। तो पहले मैंने क्या किया, टॉलुइन लिया, टॉलुइन की आप ब्रोमिनेशन करवा लो हीट करके या एन बी एस के साथ करके, मतलब बेंजाइलिक पोजीशन पे, तो यहाँ पे आपका C H two B R बन जाएगा। C H two B R को मैग्नीशियम के साथ ड्राई ईथर की प्रेजेंस में ट्रीट किया आपने, ठीक है, तो C H two M G B R बन गया आपका ग्रिग्नार्ड, और ग्रिग्नार्ड ने ये अटैक किया यहाँ पे फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस और ये बन गया। तो ये चीज़ आपको सबको ये तरीका समझ आया, है ना। तो ये भी आसान है बेटा, वुड्स नहीं यहाँ पर कर पाएंगे हम, ठीक है, यहाँ पर वुड्स वाला मेथड नहीं है, यहाँ पर ग्रिग्नार्ड से हमने ट्रीट किया। चलिए, तो तीन के तो हमने दो मेथड कर लिए। फोर्थ इथॉक्सी बेंजीन, तो बेंजीन से इथॉक्सी बेंजीन, तो ईथर बनाने के लिए क्या तरीका होता है? ईथर बनाने के लिए एक तो होता है आपका विलियमसन ईथर सिंथेसिस, है ना, बड़ा सिंपल, राइट। तो उसके लिए मुझे क्या चाहिए होगा, यहाँ पर फिनॉक्साइड चाहिए होगा मुझे। मतलब अगर मैं ये विलियमसन ईथर सिंथेसिस से, अच्छा विलियमसन हो गया तो विलियमसन ईथर सिंथेसिस से करवाऊँ, जो कि एक एस एन टू मैकेनिज्म है, तो उसमें मुझे चाहिए होगा पी एच ओ नेगेटिव और वो अटैक करेगा C H three C H two I के ऊपर, ठीक है, समथिंग लाइक this. तो ये यहाँ अटैक करेगा, आयोडाइड बाहर जाएगा और ये मिल जाएगा। तो मुझे बेसिकली फिनॉक्साइड चाहिए। फिनॉक्साइड में कैसे बना सकता हूँ? देखो बेंजीन से आपका फिनोल बन सकता है। फिनोल कैसे बन जाएगा? पहले इसकी क्लोरिनेशन करवा दीजिए A L C L three की प्रेजेंस में, तो क्लोरोबेंजीन आपको मिल जाएगी फर्स्ट स्टेप में। क्लोरोबेंजीन को फिनोल में कन्वर्ट करने के लिए फिनॉक्साइड आप एन ए ओ एच के साथ ट्रीट करिए, बहुत हाई टेम्परेचर 623 केल्विन और 300 atmosphere, this is Dow's process, right. तो यहाँ पर आपको फर्स्ट स्टेप में फिनॉक्साइड ही मिलता है, उसको एसिडिक मीडियम में डालते थे तब फिनोल बनता था, तो फिनोल तो मुझे चाहिए ही नहीं, है ना, हमें तो फिनॉक्साइड ही चाहिए था, तो फिनॉक्साइड हमें मिल गया। तो बस अब इसको आप C H three C H two I के साथ रिएक्शन करवा दीजिए। तो this is going to attack here, ये डिस्प्लेस हुआ, बस बन गया इथॉक्सी बेंजीन, ठीक है। तो चलिए फोर्थ वाला भी हो गया पार्ट। नेक्स्ट अगर हम देखें फिफ्थ वाला, one two dichloro four nitro benzene. चलिए one two dichloro four nitro benzene, तो बेंजीन को कन्वर्ट करना है one comma two dichloro four nitro, fine. अब सबसे पहले बात आती है यहाँ पर सीक्वेंस बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखिए क्लोरो क्लोरो दोनों ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप्स हैं, ठीक है, chlorine is a ortho para director, जबकि नाइट्रो आपका मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप है, मेटा डायरेक्टर है। तो अगर मैं पहले नाइट्रो लगा दूंगा तो एक क्लोरो को तो मैं चलो मेटा पे ले आऊंगा, पर दूसरे वाले क्लोरो को क्या करूंगा, है ना, तो ये समस्या होगी। अच्छा, और पहले अगर मैं क्लोरो लगा दूं और फिर उसके बाद नाइट्रो करवाऊँ मैं तो क्लोरो ठीक है, मतलब पैरा डायरेक्टिंग या ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, तो पैरा पे नाइट्रो लग जाएगा, थोड़ा सा ऑर्थो पे भी लग जाएगा। फिर अगला क्लोरो कैसे लेके आएंगे, तो यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला काम हो गया अब कि अब यहाँ क्या किया जाए। तो सबसे पहले क्या लग रहा है आपको, पहले क्लोरिनेशन करें या पहले नाइट्रेशन करें? तो दोनों पॉसिबिलिटी को सोच लेते हैं। अगर पहले मैं नाइट्रेशन कर लूँगा तो नाइट्रेशन के बाद जो पहली क्लोरिनेशन होगी वो आपकी यहाँ पे होगी। फिर अगर मैं एक और बार क्लोरिनेशन करना चाहूँगा, ठीक है, जैसे मान लीजिए आपको दोनों, दोनों पॉसिबिलिटीज़ अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। तो मान लीजिए आपने पहले नाइट्रेशन कर ली, नाइट्रो लगा दिया, नाइट्रो के बाद अगर आप क्लोरिनेशन करेंगे A L C L three के साथ, तो ऑब्वियसली मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप है ये, तो मेटा पे आपका लगा देगा क्लोरीन को। अब अगर आप इसकी फर्दर एक और बार क्लोरिनेशन करना चाहेंगे तो क्या होगा, देखो नाइट्रो और क्लोरो जब दो ग्रुप लगे हुए हैं तो दोनों में से जो एक्टिवेटिंग ग्रुप होता है ना वो डिसाइड करता है। अब आप बोलोगे सर ना तो ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है ना ही ये एक्टिवेटिंग ग्रुप है, एक्टिवेटिंग तो कोई भी नहीं है। ओके, तो ऐसा बोलिए जो वीकली डीएक्टिवेटिंग हो, मतलब ओवरऑल एक्टिवेटिंग नहीं है पर अगर डीएक्टिवेट कर रहा है तो बहुत वीकली डीएक्टिवेटिंग है, तो वो क्लोरो है, है ना। तो क्लोरो यहाँ पे रिलेटिवली स्पीकिंग एक्टिवेटिंग ग्रुप की तरह देखा जाएगा। फाइन, तो ये डिसाइड करेगा। और क्लोरो आपका ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, ये वाली ऑर्थो पोजीशन हिंडर्ड है क्योंकि दोनों तरफ ग्रुप लगे हुए हैं, तो ये ऑर्थो बची एंड ये पैरा, ठीक है। These are the only two possibilities जहां पर आपका अटैक हो सकता है। तो ठीक है, यहाँ पर एक बार क्लोरो लग जाएगा, एक बार यहाँ पे क्लोरो लग जाएगा। तो देखिए अब यहाँ पे, अब जो अगर हम क्लोरिनेशन यहाँ पे फर्दर करवाते हैं, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पर और यहाँ पर दो चीज़ें मेरे को बन सकती हैं। बट क्या ये सीक्वेंस सही है? लग तो जाएगी यहाँ पे क्लोरीन, ऐसी दिक्कत नहीं है, लग तो जाएगी, पर क्या ये सीक्वेंस बहुत इफेक्टिव होगा? ये पॉइंट है हमारे सामने, क्या होगा या नहीं होगा, जल्दी से थोड़ा सोच के बताइए। Is it good? हम इस सीक्वेंस से चलें। चलिए इसके पैरेलल एक और सीक्वेंस ले लेते हैं, है ना, इस सीक्वेंस से भी चल पड़ते हैं, कोई बात नहीं। यहाँ पर आपका क्लोरो लग गया, यहाँ पर नाइट्रो लग गया, प्लस एक और प्रोडक्ट इसमें बनेगा जिसमें यहाँ पर नाइट्रो लग, सॉरी यहाँ पर एक और क्लोरो लगेगा। उसको मैं ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ because हमारे पहले वो रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरी पॉसिबिलिटी बच्चे ये है कि हम पहले क्लोरिनेशन करवाते हैं इसकी, फिर आगे नाइट्रेशन करवा लेते हैं, ठीक है, या एक और क्लोरिनेशन करवानी है, क्योंकि अगर मैं इसकी दोबारा क्लोरिनेशन करवाऊंगा तो वो ज़्यादातर पैरा पे लगेगा, क्योंकि ऑर्थो पे हिंड्रेंस आती है तो वो पैरा पे लगेगा, और पैरा पे मुझे नाइट्रो लगाना था, तो अब मैं इसकी पहले नाइट्रेशन करवा लूँगा, ठीक है। तो पैरा पे अगर मैं नाइट्रेशन करवा लूँ ये NO2 लग गया। थोड़ा सा ऑर्थो पे भी बनेगा, ऐसा नहीं ऑर्थो पे नहीं बनेगा, पर ऑर्थो वाले को माइनर लेके चलते हैं, ठीक है। तो वो हो गया। अब नेक्स्ट फिर से क्लोरिनेशन करवाइए, ठीक है। तो अब वही बात, इन दोनों में से ज़्यादा एक्टिवेटिंग कौन सा है, मतलब रिलेटिवली स्पीकिंग एक्टिवेटिंग कौन सा है, ये भाई साहब ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, हाँ जी, तो ऑर्थो बचा, पैरा तो ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है, तो या तो यहाँ पर लगेगा यहाँ पर लगेगा, ठीक है। तो मेरे पास एक सिंगल प्रोडक्ट मिल रहा है, क्या मिल रहा है, सिंगल प्रोडक्ट। मल्टीपल प्रोडक्ट की यहाँ पर पॉसिबिलिटी नहीं है, जबकि ऊपर वाले आ, इस प्रोसेस में मुझे एक और प्रोडक्ट मिल रहा था और वो ऑलमोस्ट उतने ही अमाउंट में बन जाएगा। तो ऊपर ये नहीं बोल सकते कि आप ये वाला मेजर होगा, दोनों बनेंगे और दोनों अच्छे प्रोपोर्शन में बनेंगे, पर यहाँ पर ये इकलौता मिल रहा है मुझे और यही मेरी रिक्वायरमेंट थी। तो ऑब्वियसली ये जो नीचे वाला मेथड है हमारा, जो सीक्वेंस ऑफ रिएक्शंस है, this is comparatively better, ठीक है। चलिए फिफ्थ हो गया, सिक्स वन देखते हैं। One phenyl propane two ol, अच्छा वन फिनाइल है, प्रोपेन टू ओल है, चलिए कोई बात नहीं। तो ये जो आपका three phenyl propane one ol था ना, है ना, थ्री फिनाइल वाला, यहाँ से ओ एच स्टार्ट हुआ था, ओके, और one phenyl propane one ol बनाना है, मतलब यहाँ पे फिनाइल और यहीं पे आपका ओल भी लग गया। तो अब इसी से आप थोड़ा सा हिंट ले सकते हो कि क्या करना है, ठीक है। सॉरी वन ओल नहीं है, टू ओल है, हाँ यहाँ पे ओ एच लग रहा है आपका। बेटा जब ओ एच यहाँ पे लगेगा ना तो नंबरिंग राइट साइड से नहीं होगी, फिर लेफ्ट से ही होगी। तो बात सिर्फ इतनी थी, सेम तरीके से आपको काम करना है, बस यहाँ पर लगा देना आपको ओ एच इसकी जगह। तो जहाँ पर आपने हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करवाया था, इसकी जगह पे ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन करवा दीजिए, that is Markovnikov addition of water, ठीक है। तो सिक्स वाले को देखिए, बेंजीन लिया, इस पे C H two double bond C H C H two C L in the presence of A L C L three, तो ये अलाइलिक ग्रुप लग जाएगा यहाँ पे, और इसके क्रॉस ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन करवा दीजिए, उसका रिएजेंट क्या होता है, H G O A C twice comma H two O, ठीक है। This is mercuric acetate, और वाटर यहाँ पर एज ए न्यूक्लियोफाइल काम करता है। और अगले स्टेप में डीमर्क्यूरेशन होता है, मर्क्यूरिक वाले पार्ट को निकाला जाता है जब N A B H four से ट्रीट करते हैं। तो this is overall क्या है ये, this is simply Markovnikov addition of water. तो carbon having lesser number of hydrogen पे ओ एच आपका लग गया, सिंपल, क्योंकि रीअरेंजमेंट यहाँ पर कोई था नहीं। तो बस इसकी अगर आप नंबरिंग करेंगे तो one two three, this is the final product.
ठीक है, एंड नेक्स्ट देखिए सेवन्थ वाला पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड। चलिए सेवन्थ वाला भी देख लेते हैं, पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड। तो यहाँ पर बेंजीन लेना बेहतर रहेगा या टॉलुइन लेना बेहतर रहेगा? तो I think कि टॉलुइन लेना बेहतर है, क्योंकि जो साइड चेन है उसको ऑक्सीडाइज करके आप डायरेक्टली क्या बना सकते हो, के एम एन ओ फोर। तो टॉलुइन था ना, पैरा पे आपको नाइट्रो चाहिए, तो पहले नाइट्रेशन करवा लेते हैं, क्योंकि ऑर्थो पे हिंड्रेंस होती है, तो इसलिए हम ये मान के चलेंगे ऑर्थो वाला प्रोडक्ट थोड़ा सा माइनर होगा और पैरा वाला मेजर होगा। और अब इसको आप के एम एन ओ फोर से ट्रीट करेंगे तो जो अल्काइल साइड चेन है ये पूरी ऑक्सीडाइज हो जाएगी। एंड किसी के दिमाग में ये आ सकता है सर नाइट्रो को कुछ नहीं होगा क्या के एम एन ओ फोर से? नहीं, नाइट्रो को कुछ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि नाइट्रो पहले ही नाइट्रोजन की हाईएस्ट ऑक्सीडाइज फॉर्म है, उसको फर्दर ऑक्सीडाइज आप कर ही नहीं सकते, ठीक है, इसलिए उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ जो मिथाइल ग्रुप है वो आपका कंप्लीटली कन्वर्ट हो जाएगा सी ओ एच में, ठीक है। अब ये जो नाइट्रो है, हमें पैरा नाइट्रो नहीं चाहिए था, हमें पैरा अमीनो चाहिए था। अब इसकी हम रिडक्शन करेंगे S N H C L या F E H C L के साथ। अब ये इतने स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है कि ये कार्बोक्सिलिक एसिड को डिस्टर्ब करें, ठीक है, तो ये सिर्फ एन ओ टू ग्रुप जो है उसी को रिड्यूस करेंगे, ठीक है। कार्बोक्सिल को रिड्यूस करने के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रुप की जरूरत पड़ती है, like L I A L H four. बस, तो ये आपके सेवन के सेवन कवर हो गए, ठीक है। तो I hope यहाँ तक की कहानी सबको एटलीस्ट ये सात कन्वर्जन तो अच्छे से समझ आई होंगी, है ना। इसके आगे थोड़ा और भी, आ, मेरे हिसाब से तो थोड़ा और भी कर लेना चाहिए, तो इसके आगे वन बाय वन ही चलते हैं डायरेक्टली, ठीक है, इकट्ठे नहीं लिखेंगे। तो नेक्स्ट कन्वर्जन एट्थ वन, हम्म, इसमें आपको कन्वर्ट करना मतलब कि आप बेंजीन या टॉलुइन से शुरू करके, ठीक है, मेरे को लिख ही लेते हैं इसको, two methyl one phenyl butane two ol, two methyl and one phenyl butane two ol, ठीक है, ये एट्थ हो गया। नाइन्थ भी लिख लो साथ में फिर, five chloro two methyl aniline, ये हो गया, एंड टेंथ, है ना, दस कर लेंगे total. Three nitro four bromo benzoic acid, ओके, तो ये तीनों करने हैं। तो सबसे पहले हम एट्थ वाले से स्टार्ट करते हैं। Two methyl one phenyl butane two ol. तो पहले तो उसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करें कि क्या है। अब फिर देखेंगे कि बेंजीन लेना है या टॉलुइन लेना है। फिनाइल आ गया और वन पे फिनाइल है, ब्यूटेन टू ओल, मतलब चार कार्बन की चेन है, वन टू थ्री फोर और टू ओल और वन पे फिनाइल है। ओके ठीक है, तो नंबरिंग इसकी कैसी आ जाएगी, वन टू थ्री फोर, और इसमें टू पे मिथाइल भी है, that is ये लाइक this. ठीक है, तो वन टू, टू पे मिथाइल आ गया, टू पे ओल भी आ गया और वन पे आपका फिनाइल ग्रुप लगा हुआ है। तो सबसे पहला काम तो मुझे ये वाला ग्रुप अरेंज करना और यहाँ पर बीच में डबल बॉन्ड आना चाहिए, क्योंकि डबल बॉन्ड के क्रॉस में वाटर ऐड करूँगा तो मुझे ओ एच मिल जाएगा। तो I need something like this. इससे पहले क्या चाहिए मुझे, आ, ये, ठीक है, ये, और यहाँ पे let's say double bond कहाँ पे चाहिए होगा, डबल बॉन्ड चाहिए होगा इस पोजीशन पे। ठीक है, एग्जैक्टली यहाँ पर ही क्यों चाहिए डबल बॉन्ड, यहाँ पर क्यों नहीं चलेगा डबल बॉन्ड? यहाँ पर अगर डबल बॉन्ड ले लिया मैंने, ऐसा नहीं नहीं चलेगा, यहाँ पर अगर मैं डबल बॉन्ड लूँगा और उस पर वाटर के एडिशन करवाऊंगा तो ओ एच यहाँ पर लगेगा, क्योंकि यहाँ पे कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल होगा। ओके, और यहाँ पर अगर मैं डबल बॉन्ड लगाता हूँ तो यस कार्बोकैटायन इधर ज़्यादा स्टेबल होगा, तो यहीं पे ओ एच लगेगा। तो मुझे ये वाला ग्रुप अटैच करवाना है। अब ये वाला ग्रुप अगर अटैच करवाना है तो what is the possibility, अगर मैं फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन करवाऊँ तो क्या उससे ये अचीव हो सकता है, है ना? एक, एक पॉसिबिलिटी तो वो है फ्रीडल क्राफ्ट, पर अल्काइलेशन इतना कॉम्प्लिकेटेड सा स्ट्रक्चर, इस स्ट्रक्चर में रीअरेंजमेंट और कार्बोकैटायन के और और वेरिएशंस बन सकती हैं, तो इसको हम उतनी प्रायोरिटी अभी नहीं देते। कुछ और तरीका भी सोचते हैं और क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं। देखिए ये जो आपके पास बना, it's a three degree alcohol. जो बेंजीन है ना, बेंजीन को सिर्फ ऐसे समझिए, benzene is simply substituent. Okay, benzene को ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंस देने की जरूरत नहीं है। It's a three degree alcohol. Three degree alcohol और कैसे कैसे बन सकता है? Can I use Grignard, है ना? ग्रिग्नार्ड में क्या है, थ्री डिग्री अल्कोहल बनाने के लिए ऑलरेडी मेरे पास कीटोन होना चाहिए और कीटोन के ऊपर R M G X attack करता है, राइट। तो कीटोन कौन सा वाला लूँ? अगर मैं ये वाला कीटोन ले लूँ तो इसके ऊपर ये वाला ग्रुप आ सकता है आर एम जी एक्स से, या अगर मैं ये वाला कीटोन ले लूँ तो ये वाला group R M G X से आ सकता है, है ना, राइट। तो चलिए अब यहाँ पर हिंट मिल गया मुझे, ठीक है। हिंट क्या मिला?
हिंट मुझे ये मिला कि यहाँ पे इस ग्रुप को मुझे आर एम जी एक्स से लाना है और बाकी वाला जो पार्ट है वो कीटोन से ले आऊँगा मैं। तो मतलब यहाँ पर मैं टॉलुइन से शुरू करूँ तो बेटर रहेगा। इसका एन बी एस से रिएक्शन करवाएंगे तो C H two B R, इसको आपने मैग्नीशियम से ट्रीट किया ड्राई ईथर की प्रेजेंस में, तो C H two M G B R, and इसको ट्रीट करना है C H three C double bond O C H two C H three से। तो ये यहाँ अटैक करेगा, ये ऊपर शिफ्ट हुआ, तो देखिए कार्बन पे ये, ये ग्रुप अटैच हो गया, ये वाला, एक side C H three already था और एक साइड इथाइल ग्रुप ऑलरेडी था, तो ये हाइड्रोलिसिस करने के बाद प्रोडक्ट जो आपका है ये दे देगा, जनरेट कर देगा बड़े आसानी से। तो ग्रिग्नार्ड वाले का बेनिफिट क्या है? ग्रिग्नार्ड वाले में the possibility of going wrong और the possibility of having some unwanted product जो कि आप नहीं बनाना चाहते थे वो नहीं है, है ना। कोई रीअरेंजमेंट हो रहा है, कार्बोकैटायन मल्टीपल बन रहे हैं, ऐसी कोई समस्या हमारे को यहाँ पे नहीं मिल रही। तो इसलिए this is a very good method. तो ऑलवेज रिमेंबर, कभी भी आपका two degree three degree alcohol हो तो ग्रिग्नार्ड एक बहुत बढ़िया ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड होता है, ठीक है। बस आपको देखना है कि उस पूरे स्ट्रक्चर में से किस वाले पार्ट को मैं ग्रिग्नार्ड से लाऊं और किस वाले पार्ट को मैं कार्बोनिल से लेके आऊं। नाइन्थ देख लेते हैं। नाइन्थ में हमें क्या बनाना है, five chloro two methyl aniline, ठीक है। तो five chloro two methyl aniline, two methyl, ठीक है, फाइव, ये बन गया, ये बनाना है। तो I think, uh, अगर टॉलुइन से ही यहाँ पर शुरुआत की जाए तो वो भी सही रहेगा, है ना, क्योंकि हमें ये यहाँ पर मिथाइल ग्रुप तो चाहिए चाहिए, तो बाहर से लेके आने के बजाय कि डायरेक्टली खुद, खुद ही ले आते हैं, ठीक है। अब देखिए एन एच टू कहाँ से ला सकता हूँ मैं, नाइट्रो लाओ, नाइट्रो का रिडक्शन कर लो तो वो तो हो गया। अब एक क्लोरो लेके आना है। अब पहले किसको लेके आए, सी एच थ्री एक ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है, तो आने वाले कोई ऑर्थो और पैरा पे लेके जाएगा, ठीक है, ओके। तो अगर मैं पहले क्लोरो लगाता हूँ तो ऑर्थो और पैरा, पैरा वाला ज़्यादा बनेगा क्योंकि पैरा पे स्टेरिक हिंड्रेंस कम होती है। और फिर मैं नाइट्रेशन करवाऊँ तो सिर्फ ऑर्थो ही बचा और कोई जगह बची नहीं, तो ऑर्थो पे हो जाएगा वो। अगर मैं पहले नाइट्रेशन करवाने की सोचूंगा तो वो नाइट्रो पैरा पे आ जाएगा मेरा, और पैरा पे मुझे क्लोरो चाहिए था, तो सबसे पहला काम क्लोरिनेशन करवा लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो C L two A L C L three, I hope आप सबको समझ आ रहा है।
तो यहाँ पे पैराक्लोरिनेशन आपने करवा लिया, उसके बाद हमने किया नाइट्रेशन। तो सब बच्चों ने 299 वाला सब्सक्रिप्शन ले लिया है कि नहीं लिया है? जिन्होंने नहीं लिया है खजूरों जल्दी से जल्दी ज्वाइन करो। सिर्फ 269 रुपीज़ में आपको मिल रहा है सब्सक्रिप्शन, 299 भी नहीं, 269 में आपको मिल रहा है, ठीक है। और कोड पता है ना, कोड कौन सा यूज़ करना है? पीटी लाइव कोड यूज़ करना है और अपने दोस्तों को, जूनियर को, सबको बोलना है, because ये सब्सक्रिप्शन सबके काम का है। एट्थ क्लास से लेके ट्वेल्थ, जेई, नीट सबके लिए है ये सब्सक्रिप्शन, राइट। तो अब देखो यहाँ पर अगर हम नाइट्रेशन करवाएंगे तो नाइट्रेशन कहाँ पे होगा? सिर्फ ऑर्थो, क्योंकि ऑर्थो पोजीशन सारी ऑक्यूपाइड है। तो ऑर्थो चाहे आप लेफ्ट में लगाओ राइट में लगाओ, बात बराबर है। अब इसकी स्टीफन रिडक्शन कर दीजिए, सी एच थ्री यहाँ पे N H two C L, ठीक है, आराम से हो गया सॉल्व है, ठीक है ना। तो जल्दी जल्दी से अब जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया ना वो एकदम से अच्छे बच्चे की तरह ज्वाइन कर लो, because 45 days में आपके पास पॉसिबिलिटी कि आप हर तरीके का यहाँ पर आप चीज़ एक्सप्लोर कर सकते हो। टेस्ट सीरीज़ करनी है, पुराने लेक्चर जो देखें देखने हैं, किसी बच्चे को लगता है कि सर मेरे वाले टॉपिक छूटे हुए हैं, ठीक है, मुझे सिर्फ यही रिवाइज़ करना है, तो 45 डे काफ़ी समय होता है। चाहे कोई क्लास इलेवंथ का बच्चा हो, वो कम से कम तीन तीन चार चार चैप्टर कवर कर सकता है 45 डेज़ में, अगर पुराने लेक्चर देखना स्टार्ट कर दे रिकॉर्डेड। या आपको टेस्ट सीरीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी, क्लास में डाउट आप पूछ सकते हैं, वॉइस कॉल का फीचर आप यूज़ करके देख सकते हो। तो जिनके पेरेंट्स को डाउट रहता है कि ऑनलाइन में इतना पैसा देना सही रहेगा नहीं रहेगा, वो देख के मतलब अपना डिसीज़न बना सकते हैं कि मैं ऑफलाइन में भेजूं बच्चे को या फिर ऑनलाइन में ही सही है, है ना। तो सारे फीचर्स आपको देखने को, ट्राई करने को मिल जा रहे हैं 45 दिन के लिए। That is more than sufficient time to find out all the pros and cons, तो इसीलिए कर लेना चाहिए, ठीक है। और क्या कोर्सेज फॉलो करने हैं आपके ऊपर, आप जिस टीचर को फॉलो करते हो, लाइक करते हो, उनकी प्रोफाइल पे जाके ढूंढिए कि कौन-कौन से वो कोर्सेज चला रहे हैं। जैसे मैं अभी इवॉल्व बैच मेरा प्लस के ऊपर चल रहा है, तो आप वो अटेंड कर सकते हो अगर कोई क्लास ट्वेल्थ का बच्चा है। पुराने कोर्सेज जिसको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कवर करनी है, अक्टूबर से मैंने एक ऑर्गेनिक का कोर्स स्टार्ट करके दो ढाई महीने में कवर कर दिया था ड्रॉपर के लिए, तो दो ढाई महीने में पूरी ऑर्गेनिक पढ़ा दी थी। तो किसी को अगर ऑर्गेनिक रिवाइज करनी हो तो उस कोर्स को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब टेंथ वाला देख लेते हैं। Three nitro four bromo benzoic acid, three nitro four bromo benzoic. तो एक चीज़ तो पता है कि सी एच थ्री को ऑक्सीडाइज करके सी ओ एच बनाया जा सकता है। अब बचे बाकी, तो सी एच थ्री के देखो पैरा पोजीशन को पहले भरो, सबसे पहले पैरा पोजीशन को भरना ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि जो भी ग्रुप आएगा वो पैरा पे आएगा सबसे पहले, ऑर्थो पे हिंड्रेंस होती है ना, तो सबसे पहले इसकी करवा दो ब्रोमिनेशन।
ठीक है, तो ब्रोमिनेशन करवा के आपने पैरा पोजीशन को पहले से ब्लॉक कर दिया ताकि वहाँ पे कोई और ना आ पाए। अब क्या करवाना है, अब ऑब्वियस सी बात है, अब आपको लगेगा कि सर अब हमें नाइट्रेशन करवानी चाहिए, पर ये जनाब तो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है और ब्रोमीन एक्टिवेटिंग ग्रुप नहीं है, ब्रोमीन स्लाइटली डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है। तो अभी अगर आप नाइट्रेशन करवाओगे वो यहाँ पे जाएगा नाइट्रो, तो फिर क्या किया जाए, तो इस सी एच थ्री को डीएक्टिवेटिंग ग्रुप में कन्वर्ट किया जाए। उससे क्या होगा, देखिए जैसे ये कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा सी ओ एच में, अब सी ओ एच एक स्ट्रांगली डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, जबकि ब्रोमीन बहुत हल्का वीक सा डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है। तो दोनों के कंपैरिजन में ब्रोमीन ओवरऑल एक्टिवेटिंग ग्रुप हुआ और ब्रोमीन डिसाइड करेगा कि अगला ग्रुप अब कहाँ पे आएगा। तो अब अगर आप नाइट्रेशन करवाते हैं तो ब्रोमो क्योंकि ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है और पैरा तो पहले से भरा हुआ है तो ऑर्थो पे ही होगा, तो ऑर्थो पोजीशन पे नाइट्रेशन होगी। बस सिंपल सा केस था। तो ये हो गए हमारे यहाँ पे दस कन्वर्जन रिएक्शंस। ठीक है, तो I hope कि ये दस के दस कन्वर्जन रिएक्शन थोड़ा बहुत रिवीजन हुआ होगा, बहुत ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा पर एटलीस्ट थोड़ा बहुत तो हुआ, कुछ चीज़ें तो क्लियर हुई होंगी किस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं ग्रुप्स को, है ना, डिफरेंट डिफरेंट रिएजेंट्स को डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस में। ठीक है, एंड बाकी this is very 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 important. ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जिन जिन बच्चों ने, और ये एक आप लोगों के लिए भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि अगर आपके आसपास आपको लगता है क्योंकि ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने, मतलब जिनके लिए महँगे कोर्सेज अफोर्ड करना पॉसिबल नहीं है, तो आप उनको बताओ कि यार टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ में, जैसे मान लीजिए कोई गरीब बच्चा अभी जेई ट्वेंटी ट्वेंटी टू देने वाला है, तो दो सौ सत्तर रुपये में पैंतालीस दिन में उसका क्रैश कोर्स हो जाएगा पूरा का पूरा तीनों सब्जेक्ट का। ठीक है, कोई छोटी क्लास का बच्चा है वो पैंतालीस दिन में कुछ तो सीख ही सकता है। जो टेंथ से इलेवेंथ में आ रहे हैं अभी वो अपने स्टार्टिंग के चैप्टर्स कवर कर सकते हैं, राइट। फिर डिसाइड कर सकते हैं बाद में हमें आगे कंटिन्यू करना है, एक्सटेंड करनी है सब्सक्रिप्शन को, नहीं करना है। तो बच्चों पीटी लाइव कोड यहाँ पे यूज़ कर लीजिएगा अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं, समझ आती है चीज़ें, ठीक है, राइट।